मंत्री विश्वास सारंग का कांग्रेस पर तंज, कहा शिवराज-सिंधिया के कद का नेता एमपी कांग्रेस में नहीं बचा। सचिन पायलट के ग्वालियर में चुनाव प्रचार करने पर चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने भी तंज कसा है। विश्वास सारंग ने कहा कि जिस प्रकार से मध्य प्रदेश में सचिन पायलट कांग्रेस के लिए प्रचार करने आ रहे हैं, उससे साफ है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और ज्योतिरादित्य सिंधिया के कद का नेता मध्य प्रदेश कांग्रेस में नहीं बचा है और कांग्रेस ने यह बात स्वीकार कर ली है। मध्य प्रदेश में होने वाले उपचुनाव का सियासी पारा चुनाव की तारीख के ऐलान के पहले ही चढ़ चुका है। दोनों ही दल के नेता एक दूसरे पर बयानबाजी से नहीं चूक रहे हैं। मध्य प्रदेश के ग्वालियर चंबल में सचिन पायलट और प्रियंका गांधी को स्टार प्रचारक बनाए जाने की खबरों के बीच गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा के बाद चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने भी तंज कसा है। मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि जिस प्रकार से मध्य प्रदेश में सचिन पायलट कांग्रेस के लिए प्रचार करने आ रहे हैं, उससे साफ है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और ज्योतिरादित्य सिंधिया के कद का नेता मध्य प्रदेश कांग्रेस में नहीं बचा है और कांग्रेस ने यह बात स्वीकार कर ली है। चिकित्सा शिक्षा मंत्री ने कहा कि कांग्रेस के इस निर्णय से उन्हें आश्चर्य इसलिए भी नहीं होता क्योंकि जिस पार्टी में राष्ट्रीय अध्यक्ष ही इंपोर्टेड होगा तो स्टार प्रचारक भी इंपोर्टेड होगा।
भारतीय जनता पार्टी की हर सरकार में शुद्धता, पारदर्शिता का पालन करना हर एक के लिए लाजमी है। मध्य प्रदेश वो राज्य है जिसमें कांग्रेस की सरकार के समय देश में यदि मध्य प्रदेश का जिक्र होता था तो इसे डकैतों का राज्य कहा जाता था, डाकुओं का राज्य कहा जाता था। दिग्विजय सिंह जी की सरकार हो या अर्जुन सिंह जी की सरकार हो, मध्य प्रदेश का नाम, चंबल ग्वालियर संभाग का नाम केवल इसलिए लिया जाता था कि वहाँ दस्यु सरगनाओं का राज था। पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई और शिवराज सिंह चौहान जी ने कहा कि मध्य प्रदेश में कोई डाकू नहीं रहेगा, कोई डकैत नहीं रहेगा। और आप देखिए कि आज पूरी तरह मध्य प्रदेश शांति का टापू बना है।